हेलो नमस्कार किसान भाइयों, आज इस वीडियो में हम आपको बासमती धान की तीन नई वैरायटियों के बारे में बताने वाले हैं। ये जो तीनों वैरायटियां हैं हाल के ही वर्षों में लॉन्च की गई हैं किसान भाइयों, और भविष्य में ये जो किस्में हैं पैदावार के मामले में धमाल मचा सकती हैं, क्योंकि इनकी जो खासियत और गुणवत्ता है वह पिछली सभी बासमती धान की वैरायटियों में सबसे ज़्यादा अच्छी है। तो आज इन तीनों वैरायटियों के बारे में हम आपको पूरी जानकारी देने वाले हैं। तो यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो इसे सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि आगे भी आपको इसी प्रकार की वीडियो मिलती रहे। तो नंबर तीन पर हमारी बासमती धान की जो नंबर वन किस्म है इसका नाम है पूसा बासमती अठारह पचासी। यह वैरायटी किसान भाइयों बहुत ही बेहतरीन और बहुत ही शानदार भविष्य में होने वाली है, क्योंकि यह किस्म जो पूसा बासमती ग्यारह इक्कीस आती थी उसका इम्प्रूव वर्जन बनाया गया है। उसको सुधार करके किसान भाइयों रोगों के प्रति सहनशील बनाया गया है। यदि इसके किसान भाइयों हम कुछ खासियत की बात करें तो इसका दाना काफी ज्यादा लंबा होता है। इसके चावल की क्वालिटी किसान भाइयों बहुत ही ज्यादा बेहतरीन है। बालियां इसकी लंबी हैं, बालियों में भरपूर मात्रा में दाने भरेंगे। खाने में भी किसान भैया यह वैरायटी काफी ज्यादा बढ़िया होने वाली है। यदि रोग बीमारी की बात करें तो इस बासमती नई किस्म में किसान भाइयों सभी प्रकार के रोगों के प्रति सहनशील बना दिया गया है, जैसे ब्लास्ट और बैक्टीरिया लीफ ब्लाइट। यदि किसान भाइयों हम इसके रोपाई के सही समय की बात करें तो 15 जून से लेकर 15 जुलाई तक इसकी रोपाई आप कर सकते हैं। किसान भाइयों धान की नर्सरी तैयार करते समय आपको लगभग 4 किलो प्रति एकड़ बीज की आवश्यकता पड़ेगी। पकने की अवधि की बात करें तो मध्यम अवधि में पकने वाली यह बासमती किस्म है। 135 से लेकर 140 दिन में यह पककर तैयार हो जाती है। यदि पूसा बासमती 1885 वैरायटी के हम पैदावार की बात करें तो यह वैरायटी अब जो है लगभग 22 से लेकर 25 कुंटल प्रति एकड़ तक पैदावार निकाल करके दे सकती है। किसान भाइयों ध्यान रखें, यह एक नई किस्म है तो इसका जो बीज है आपको प्रमाणित जगह से ही खरीदना चाहिए, नहीं तो आपको नकली बीज भी मिल सकता है। नंबर दो पर किसान भाइयों हमारी बासमती धान की जो नई किस्म है जो भविष्य में तहलका मचा सकती है, इसका नाम है पूसा बासमती अठारह सैतालीस। यह एक नई और बहुत ही बढ़िया वैरायटी है किसान भाइयों। इस वैरायटी को पंद्रह जीरो नौ का इम्प्रूव वर्जन बनाया गया है। यदि किसान भाइयों इसके हम धान की नर्सरी तैयार करने के समय की बात करें तो 20 मई से 20 जून तक इसकी नर्सरी आप तैयार कर सकते हैं। बीज की मात्रा आपको लगभग 5 किलो प्रति एकड़ के हिसाब से लेनी पड़ेगी। रोपाई के समय की बात करें तो 25 जून से लेकर 15 जुलाई तक इसकी रोपाई आप कर सकते हैं। रोग प्रतिरोधक क्षमता की बात करें तो यह वैरायटी किसान भाइयों पिछली सभी बासमती किस्मों में सबसे ज्यादा शानदार है। यह ब्लास्ट और बैक्टीरियल लीफ ब्लाइट रोग के प्रति अब रेजिस्टेंस हो चुकी है।
पौधे की हाइट की बात करें 110 से लेकर 118 सेंटीमीटर तक इसका पौधा ऊंचा होता है। पकने की अवधि की बात करें तो यह वैरायटी 120 से लेकर 125 दिन में पककर तैयार हो जाती है। यदि हम इसके कुछ हाईलाइट पॉइंट की बात करें तो इसके दाने का आकार बहुत ही ज़्यादा लंबा होता है, बालियां इसकी काफ़ी ज़्यादा लंबी होती हैं किसान भाइयों। चावल इसका खाने में बहुत ही स्वादिष्ट है और इस वैरायटी में जो कल्लों की संख्या होती है किसान भाइयों, वह अन्य बासमती धान की अपेक्षा सबसे ज्यादा होती है। यदि फाइनली हम किसान भाइयों पूसा बासमती अठारह सैतालीस वैरायटी के पैदावार की बात करें तो यह वैरायटी आपको 25 से लेकर 28 कुंटल प्रति एकड़ तक पैदावार निकाल करके दे सकती है। किसान भाइयों, नंबर वन पर हमारी बासमती धान की जो एक और नई किस्म है जो भविष्य में पैदावार के सारे रिकॉर्ड तोड़ सकती है, इसका नाम है पूसा बासमती 1692। इस वैरायटी को किसान भाइयों 2020 में ही रिलीज किया गया था और किसान भाइयों पिछले दो सालों में इस वैरायटी ने सबसे ज्यादा पैदावार निकाल करके दिया है। यह वैरायटी किसान भाइयों भविष्य में पैदावार के मामले में तूफानी ला सकती है। यदि इसके हम रोपाई के सही समय की बात करें तो 25 जून से लेकर 20 जुलाई तक इसकी रोपाई आप कर सकते हैं। बीज की मात्रा आपको नर्सरी तैयार करते समय लगभग चार से लेकर पाँच किलो प्रति एकड़ के हिसाब से रखनी है। पकने की अवधि की बात करें तो 110 से लेकर 125 दिन में यह धान की वैरायटी पककर तैयार हो जाएगी। यदि सिंचाई की बात करें तो मध्यम सिंचाई में भी किसान भाइयों यह वैरायटी आपको बढ़िया पैदावार दे सकती है। कल्लों की संख्या की बात करें तो 15 से लेकर 18 कल्ले इसमें पाए जाते हैं। यदि इसके कुछ खासियत की बात करें जो इस वैरायटी को नंबर वन बनाती है, तो सबसे पहले किसान भाइयों यह खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट है। साथ ही इस वैरायटी का तना अन्य बासमती किस्मों की अपेक्षा काफ़ी मजबूत है, यह जल्दी गिरती नहीं है और इसका चावल पतला और बहुत ज़्यादा लंबा होता है किसान भाइयों, जिससे यह विदेशों में भी महंगे महंगे दामों पर बिकती है और भारत की मंडियों में भी किसान भाइयों इसका जो दाम है वह अन्य सभी बासमती किस्मों में सबसे ज़्यादा मिलता है। साथ ही किसान भाइयों एक क्विंटल धान में इसमें लगभग 70 किलो चावल निकलता है, जो कि एक बहुत ही बड़ी बात है। यदि फाइनली किसान भाइयों हम इस वैरायटी के पैदावार की बात करें तो यह किस्म आपको 25 से लेकर 30 क्विंटल एवरेज पैदावार निकाल कर दे सकती है। यदि आप सही समय पर रोपाई करते हैं, सही खाद और स्प्रे का प्रयोग करते हैं तो यह किस्म आपको 32 क्विंटल प्रति एकड़ तक भी पैदावार निकाल करके दे सकती है। तो यह थी किसान भाइयों बासमती धान की तीन नई रिलीज हुई किस्में जो भविष्य में किसान भाइयों पैदावार में तूफान ला सकती हैं। यदि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।